हेलो डियर स्टुडेंट्स करते हैं नीट का 2023 का क्वेशन लाइट रवल सर दिस्टेंस एक टाइम टी वन एयर 10x एन टाइम टीवन तीवन तो इन अडर देंसर मीडियम वाट इस देंसर में यह एट कर रही है और दूसरा मीडियम जो है जिसमें 10x इस इंसल कर रहे है वो देंसर मीडिया है ठीक है तो question बोल रहा है कि आप critical angle find करो यह critical angle का formula होता है sin c is equals to mu r by mu d यह वही वहला formula है sin c is equals to 1 by mu उसी को हम इस format में भी लिख सकते हैं ठीक है नहीं बता तो देख लो जैसे मैंने यहापे भी लिख रहा है sin c equals to 1 by mu अब मुझे यह mu r by mu d से ही सारी काने निकालने पड़ेगी mu r by mu d को क्या लिख सकता हूँ मैं क्योंकि rarer medium मेरा air है तो 1 by mu बन जाएगा d क्या denser medium का refractive index जो कि मैं को given ही नहीं है तो यहाँ पे mu ही आ जाएगा सीरी बात हो गई अब देखो इसको क्या लिख सकता हूँ मैं mu r by mu d को इसको लिख सकता हूँ velocity in denser medium upon velocity in rarer medium अगर हम लिखते है refractive index of rarer medium upon refractive index of denser medium तो उसका formula होता है equals to vd by vr अब vd by vr मतलब velocity in denser medium upon velocity in rarer medium तो velocity होती है distance upon time तो denser medium में distance travel करा 10x और time लगा t2 ऐसी radar medium में distance travel करा x और time लगा t1 तो 10x by t2 और इतर आजएगा t1 by x x cancel हो जाएगा तो बचेगा 10 t1 by t2 अब vd by vr की value आगी 10 t1 by t2 तो यहाँ substitute करो vd by vr किसके बराबर आजएगा 10 t1 by t2 के और यही mu r by mu t है तो 1 by mu की के value आगी मेरे पास यह 1 by mu ही है मेरा ठीक है न तो 1 by equals to 10 t1 by t2 आगे मेरे पास अब यह 1 by mu की value यहाँ substitute कर देता हूँ तो यह आजाएगा मेरे पास 10 t1 by t2 और यहाँ से c के आजाएगा मेरे पास c हो जाएगा sin inverse of 10 t1 upon me t2 थैंक यू